दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे अगर आप अपने facebook की पुरानी आईडी को ओपन करना चाहते हैं तो आप कैसे ओपन करेंगे। जैसे कि हम अपना यहाँ पर facebook ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारे पास हमारा एक ये आईडी यहाँ पर login है, बट ये हमारा एक नया आईडी है और हम अपने पुराने वाले आईडी को वापस लाना चाहते हैं या उसे हम login करना चाहते हैं तो कैसे हम login करेंगे इस वीडियो के अंदर हम आपको डिटेल्स में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि यहाँ से आपको बैक आना है और अपने facebook पर कुछ देर दबा के रखना है और यहाँ पर एक आई बटन आ जाएगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे। आई बटन पर जब आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे आना है, मिल जाएगा स्टोरेज, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिल जाता है क्लियर डेटा, आप क्लियर डेटा पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप ओके कर देंगे। इतना काम करने के बाद अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आपको फिर से अपना facebook एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। आपका facebook एप्लीकेशन इस तरीके से यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, थोड़ा सा मात्र इंतजार करना है। अब यहाँ पर आप अपना दूसरा facebook आईडी login कर सकेंगे। अगर आपको अपने पुराने वाले facebook आईडी का पासवर्ड, ईमेल एड्रेस कुछ भी पता है और फ़ोन नंबर पता है तो आप यहाँ पर डाल के सारा डिटेल्स आप login पर क्लिक करेंगे, आपका login हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं पता है, सिर्फ आपको नेम पता है, तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, तो यहाँ पर मिल जाता है फॉरगेटन योर पासवर्ड, आप इस पर क्लिक कर देंगे। फॉरगेटन पासवर्ड पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको अपने कॉन्टेक्ट का परमिशन अलाउ कर देना है, कॉल्स का परमिशन अलाउ करना है। अब यहाँ पर आपको बताया जाता है कि आपको अपना यहाँ पर सर्च करना होगा जो भी आपका नेम हो। तो हम यहाँ पर not now पर क्लिक कर देते हैं। सबसे पहले not now पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर या अपना ईमेल आईडी डालकर आप सर्च करेंगे। अगर आपका ईमेल आईडी लगा हुआ है तो नीचे मिल जाएगा आपको सर्च बाय ईमेल एड्रेस, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी से सर्च कर लेना है। अगर आपको यहाँ पर Mobile नंबर लगा हुआ है तो आप इस पर क्लिक करके अपना Mobile नंबर आप डालकर सर्च करेंगे। तो हम यहाँ पर अपना Mobile नंबर डालकर सर्च कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर अपना Mobile नंबर डाल दिया है। उसके बाद हमारे सामने यहाँ पर दो अकाउंट आ चुके हैं। इसमें से आपका जो भी हो उस पर आप क्लिक करना है। तो हमारा शिवम कुमार है तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर मिल जाता है आपको कंटिन्यू, आप इस पर क्लिक करेंगे। उससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि आपके Mobile नंबर या आपके ईमेल आईडी पर एक कोड आएगा जो आपने अपने उस facebook आईडी में आपने रजिस्टर किया होगा। तो यहाँ पर आपका Mobile नंबर भी देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपका ईमेल आईडी भी देखने को मिल जाएगा। तो इनमें से आपके पास जो भी हो उस पर आपको क्लिक कर लेना है, क्योंकि उसी पर आपके पास कोड रिसीव होगा। तो हम यहाँ पर कंटिन्यू कर देते हैं और अपने फ़ोन नंबर को सेलेक्ट करेंगे। फ़ोन नंबर को सेलेक्ट करने के बाद हमारे इसी नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी आने के बाद हमारा ओटीपी यहाँ पर वेरीफाई यानी कि कंफर्म हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं।
उसके बाद अब यहाँ पर आपको मिल जाता है क्रिएट ए न्यू पासवर्ड। तो यहाँ पर आपको अपना एक नया पासवर्ड बनाना होगा। तो हम यहाँ पर अपना एक नया पासवर्ड यहाँ पर बना लेते हैं और पासवर्ड आपको स्ट्रॉन्ग बनाना है ताकि किसी को पता न चले। आपको एग्जाम्पल के तौर पर स्क्रीन पर देखने को मिल रहा होगा, कुछ इसी प्रकार आपको बनाना है और अपने हिसाब से आपको बना लेना है। तो हम यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देते हैं। मैंने यहाँ पर पासवर्ड डाल दिया है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि अपने इस पासवर्ड का आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है ताकि आपको पता रहे हमेशा के लिए। उसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा। अब यहाँ से आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है और आपका अकाउंट यहाँ पर login होना स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर अकाउंट आ चुका है। अब यहाँ पर आ जाएगा स्किप, आप इसे स्किप कर देंगे या आप नीचे इस यहाँ पर ओके कर देते हैं। तो हम यहाँ पर ओके करेंगे। ओके करने के बाद आपकी login इन्फॉर्मेशन यहाँ पर सेव हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से आपको इसे स्किप कर देना है। तो हम यहाँ पर सबसे ऊपर इसे स्किप कर देते हैं। स्किप करने के बाद यहाँ पर आ जाएगा लैंग्वेज कि आप किस लैंग्वेज में यूज करना चाहते हैं अपना पुराना अकाउंट, और यहाँ पर आपको अपना लैंग्वेज चूज कर लेना है। तो हम यहाँ पर इंग्लिश को चूज कर लेते हैं। इंग्लिश को चूज करने के बाद अब यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा फेसबुक अकाउंट पूरी तरीके से यहाँ पर ओपन हो चुका है। ये हमारा पुराना अकाउंट यहाँ पर आ चुका है और पहले आपने देखा होगा कि हमारा ये वाला पुराना अकाउंट यानी कि ये हमारा नया अकाउंट हमारा यहाँ पर login था, तो वो हमारा यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसे भी हम login कर सकते हैं और ये हमारा पुराना अकाउंट है और इसे मैंने यहाँ पर login करके आपको दिखा दिया है। तो कुछ इस तरीके से अपने फेसबुक के पुराने आईडी को आप login कर पाएंगे बिना पासवर्ड के। तो मैं आशा करूंगा आज का वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।